हक मीट्स जिम, हक की मुलाकात जिम से होती है। जब मैं उठा तो उस समय आठ बज रहा था और इसका अनुमान, इसका गैस मैंने सूरज की पोजीशन जो कि आसमान में थी उससे देख करके लगाया। मैं बहुत ही ज़्यादा आलसी फील कर रहा था और साथ ही साथ कंफर्टेबल भी फील कर रहा था। मैं दोबारा सोने वाला था, तब अचानक से मुझे चप्पू चलाने की आवाज़ सुना देती है। मैंने उसे दोबारा सुना। मैंने झाड़ियों में से छुप करके देखा और मुझे सफ़ेद धुआँ दिखाई दे रहा था एक फेरी बोट से। तब मुझे यह रियलाइज होता है कि वहाँ पे लोगों ने क्या किया तो गन फायर कर रहे थे पानी के तरफ, जिससे मेरी बॉडी उनके तरफ आ जाए। तो मैंने इस बारे में हिम्मत भी नहीं की कि मैं बाहर जाऊँ और उस कैनन स्मोक को अच्छे से देखूँ। मुझे भूख भी लग रही थी और अचानक से मेरे दिमाग में एक आइडिया आता है। मुझे याद आया था कि लोग किस तरीके से मरकरी में लोफ ऑफ ब्रेड डाल देते थे, जिसके कारण वह पानी में डूबती नहीं और तैरती हुई आ जाती थी। तो मैं इधर उधर देखता हूँ और मुझे एक लोफ ऑफ ब्रेड अचानक से मिल ही जाता है। तो मैंने क्या किया, मैंने उसके अंदर से मरकरी हटाई और मैंने उसे खा गया। फिर मैं एक लकड़ी के लट्ठे पे बैठता हूँ और उनकी तरफ देखता हूँ। फिर धीरे धीरे करके वह फेरी बोट मेरे छुपने के जगह पे आ चुकी थी, छुपने वाले स्थान पे आ चुकी थी और मैं उस पे बैठे हुए लोगों को देख पा रहा था। वहाँ पे मेरे फादर के अलावा जज हैचर और उनकी बेटी थी, साथ ही साथ मेरा दोस्त टॉम, जो टॉम की आंटी पॉली, सिड और मैरी थे, और वे सारे के सारे लोग मेरे मर्डर के बारे में बात कर रहे थे। वहीं पे जो कैप्टन रहता है वो कमांड देते थे, देखिए वहाँ ध्यान से देखिए। तो सारे के सारे लोगों ने बहुत ही ध्यान से देखने की कोशिश करी कि शायद मेरी लाश उन्हें मिल जाए। मैं भी उन्हें देख पा रहा था लेकिन वह मुझे नहीं देख पा रहे थे। फिर कैप्टन दोबारा से चिल्लाता है कि दूर हटिए। फिर वह दोबारा से बंदूक की गोली चलाते हैं और इसी तरीके से चलता रहता है और एक समय के बाद वह बोट मेरे नज़र से दूर हो जाती है।
और उसके बाद एक घंटे के बाद मुझे उस चप्पू चलाने की आवाज़ भी नहीं सुनाई दे रही थी। इससे मुझे यह एहसास हो गया कि मेरा प्लान सक्सेसफुल रहा। अब कोई भी मुझे ढूंढता हुआ इधर उधर नहीं आएगा और मैंने मेरी कैनोई में मैंने जो भी सामान रखा था उसे बाहर निकाला और मैं टेंट की तरफ़ चला गया। और मेरे पास ब्लैंकेट भी थे। मैंने मछली का पकड़ा और अंत में मैंने आग जलाई और खाना खाया। मैं बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड था, बहुत ज़्यादा संतुष्ट भी था, लेकिन वही दूसरी ओर मुझे अकेलापन भी महसूस हो रहा था। मैं सोने के लिए चला गया। मैं वहाँ पे तीन दिनों तक और तीन रातों तक वहाँ रहता हूँ। तभी मुझे एक आइलैंड दिखा था तो वहाँ पे मैंने अपनी सारी चीज़ों को सजा दिया। अब मुझे बहुत सारी स्ट्रॉबेरीज मिली, ग्रेप्स मिले और रसबेरी भी मिली। और फिर मैंने क्या किया, मैंने इन सब चीज़ों को इकट्ठा किया क्योंकि अगर कभी मेरा खाना ख़त्म हो जाए तो मैं इनका इस्तेमाल कर सकूँ। लेकिन अचानक से मुझे एक कैंप फायर की राख दिखाई देती है, जहाँ से धुआँ निकल रहा था तो मेरा दिल उछल पड़ा। मैं वापस अपने कैंप में जाता हूँ और वहाँ पे थोड़ी देर रुकता हूँ और ध्यान से सुनता हूँ। मुझे थोड़ा डर लग रहा था कि वहाँ पे शायद कोई व्यक्ति था। तो मैंने अपने सारे के सारे जितने भी खाने के मटेरियल्स था उसे मैंने कैनोई में रखा और मैंने क्या किया, जिस आग को मैंने अपने कैंप के पास जलाया था मैंने उसे बुझा दिया और उसकी राख को इधर उधर फेंक दिया, ताकि लोगों को ऐसा लगे अगर कोई यहाँ आता भी है कि यहाँ पुराना कैंप था और मैं पेड़ पे चढ़ा गया। जब पेड़ में मैं चढ़ गया था तो उसके दो या तीन घंटों बाद मैंने न मुझे किसी तरीके की आवाज़ सुनाई दे रही थी और न मैं कुछ देख पाया था। तो मैं पेड़ से वापस उतरता हूँ और जो मेरा बचा हुआ ब्रेकफास्ट था मैं उसे खाता हूँ और कुछ बेरीज भी खाता हूँ। अब इस तरीके से रात हो जाती है और मैं अपने कैनोई के साथ आइलैंड के चारों ओर घूमता हूँ और वहीं बीच जंगल में मैं अपना खाना बनाने शुरू कर देता हूँ। अब इसके बाद क्या था, मुझे थोड़ा नर्वस फील हो रहा था क्योंकि मुझे बहुत सारी आवाज़ें सुनाई दे रही थी, घोड़ों की आवाज़ें सुनाई दे रही थी और ये बहुत सारे जानवरों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। मुझे लगा कि इस आइलैंड में कोई व्यक्ति होगा ही होगा। अब मैंने अपने चप्पू चलाया और इधर उधर घूमने लगा और मैं अपने कैनोई में ही सो गया था। फिर उसके बाद मैंने सोचा कि मुझे यहाँ से अगर ज़रूरत पड़ेगी तो मैं यहाँ से भाग जाऊँगा। मैं ज़्यादा देर नहीं सोता हूँ और मैं अचानक से उठ जाता हूँ।
और मैं क्यों उठता हूँ? क्यों मैं सपना देख रहा था कि शायद किसी ने मुझे मेरे गले से पकड़ लिया है, लेकिन अब मुझे यह रियलाइज़ हो जाता है कि मैं इस तरीके से तो नहीं जी सकता हूँ, तो मुझे एक बेटर जगह ढूंढना पड़ेगा इस आइलैंड में, और मैं ऐसा ही करता हूँ। तो मैंने सबसे पहले क्या किया, मैंने अपने कैनोई में कुछ सामान ढूंढा और फिर इसी तरीके से करते करते चाँद निकल जाता है और मैं अपने कैनोई को रोकता हूँ। फिर उस कैनोई में से मैं एक बंदूक निकालता हूँ और एक ऐसे जगह पे मैं पहुँचता हूँ जहाँ पे मैं अपना कैंप फायर की मैंने स्मेल सुनी थी, या फिर कैंप फायर मैंने देखा था। फिर अचानक से मुझे आग की झलक दिखा देती है कि पेड़ों के पास किसी ने आग लगाया था और वहाँ पे एक व्यक्ति सो भी रहा था। उसका सिर ब्लैंकेट से पूरी तरीके से ढका हुआ था और उसने फिर जब वह अपने शरीर को स्ट्रेच करता है तो उसका ब्लैंकेट हट जाता है और मुझे पता चलता है कि वह मिस वॉटसन का सर्वेंट जिम है और मैं उसे देख करके बहुत खुश होता हूँ। मैं चिल्लाया, हेलो जिम, कैसे हो? तो वह उछलता है और मेरी तरफ देखने लगता है। तब वह क्या करता है, वह प्रार्थना करने लगता है कि मुझे मत मारो, मुझे मत मारो, मैंने तुम्हें किसी भी तरीके का कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाया भूत, मुझे मत मारो, मैं जिम हूँ, मैं तुम्हारा पुराना दोस्त हूँ, याद है? अब तुम एक काम करो, तुम नदी में चले जाओ, तुम नदी में चले जाओ। इस तरह से वह डर करके बोलने लगा। अब क्या किया जा सकता था, लेकिन मुझे ज़्यादा समय नहीं लगा उसे यह समझाने के लिए कि मैं मरा नहीं हूँ और जितनी भी चीज़ें उसने सुनी है सारी की सारी झूठ थी। फिर उसके बाद वह मुझे बताता है कि वह इस आइलैंड में उस रात से है जब से उसने यह सुना था कि मेरी मौत हो गई, और उसने क्या किया, वह जब से इस आइलैंड में है तब से उसने किसी भी तरीके के कोई भी चीज़ नहीं खाया। फिर उसने जब मेरे पास गन देखा तो बोलता, ओह तुम्हारे पास गन भी है, यह तो बहुत बढ़िया बात है, अब हम यहाँ पे कुछ जानवरों को मार के खा सकते हैं और आग भी जला सकते हैं। अब फिर क्या होता है, मैंने उसे अपने कैनोई के पास मैं उसे लेकर चला गया। वहाँ पे आटा था, मीट था, कॉफ़ी था, चीनी था, बहुत सारी चीज़ें थी। अब जिम को इन सब चीज़ों पे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि इतनी सारी चीज़ें मेरे पास कैसे आ गई। और फिर उसके बाद वह क्या बोलता है मुझसे कि हक, अगर उस झोपड़ी में तुम्हारी मौत नहीं हुई थी तो किसकी मौत हुई थी? तो मैंने उसे सब कुछ बता दिया। और जब उसने मेरी बात सुनी तो वह बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो गया था और वह मुझसे बोलता कि अगर टॉम सॉयर इस बात को सुनता तो उसके पास भी इससे बेटर प्लान नहीं हो सकता था। फिर मैंने उससे पूछा कि तुम यहाँ कैसे आ गए? तो पहले तो वह थोड़ा हिचकिचाया, फिर उसने मुझे बोला कि अगर तुम किसी को नहीं बताओगे तो मैं तुम्हें एक बात बताने वाला हूँ। तो हाँ बताओ, मैं किसी को नहीं बताऊँगा। तो उसने बोला, मैं भाग गया। फिर मैंने पूछा, तुम भाग क्यों आए? तो फिर वो बोलता है कि वह जो मिस वाटसन है, वह मुझे अच्छे तरीके से ट्रीट नहीं करती थी, तुम तो यह बात जानते हो। अब मैंने उन्हें एक नीग्रो ट्रेडर के पास उनसे बात करते हुए सुना था। एक रात की बात है कि मैंने सुना कि वह वह विडो मुझसे छुटकारा पाना चाहती थी और वह मुझे 800 डॉलर में मुझे बेचना चाहती थी। अब जब ट्रेडर उन्हें 800 डॉलर देता है तो वह इस चीज़ को रजिस्ट नहीं कर पाती थी क्योंकि वह बहुत ज़्यादा अमाउंट था। तो उस वीडियो ने बोला अपनी बहन को कि मुझे ना बेचे, लेकिन वह उनकी बात को सुन ही नहीं रही थी। तो मैं वहाँ से भाग गया। फिर मैंने अपने आप को एक दिन छुपाया। मैंने उनकी बोट चोरी की और जब उन्हें यह पता चलेगा कि बोट वहाँ पर नहीं है तो वह मेरे पीछे पीछे आएँगे। तो मैंने राफ्ट के पास वेट किया और फिर उसी तरह से करते करते मैं एक राफ्ट में सीक्रेटली बैठ गया और दिन होते होते मैं वहाँ से 25 मील दूर था। मैं तैरता हुआ किनारे आ गया और मैंने अपने आप को जंगल में छुपा लिया था। लेकिन एक बैड लक भी मेरे साथ होता है। एक आदमी एक लैंटर्न लेते हुए वह उस ओवरबोर्ड के पास आ जाता है और मैं क्या करता हूँ, मैं अपने आप को जैक्सन आइलैंड में छुपा लेता हूँ और जंगल में आ जाता हूँ। फिर उसके बाद हम लोगों ने बहुत सारी बातें शेयर की एक दूसरे से, शुभ अशुभ बातें, गुड लक बैड लक और ये बहुत सारी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने बात की। जिम को यह बात पता था कि उसे मुझसे ज़्यादा जानकारी थी इन बैड लक और गुड लक के बारे में, और मुझे एक सांप का स्किन दिखा देता है उस आइलैंड में, जिससे जिम बोलता है कि यह एक ज़रूर एक बैड लक लेकर के आएगा।